जय जिनेंद्र, मित्रों, यह तो आप सभी जानते ही है कि हमारे जयन धर्म में अहिंसा का सर्वोच चस्थान है, जीवदया हमारा धर्म है, इसी जीवदया एवम करुणा का एक उत्कृष्ट उदाहरन आज हम देखेंगे, मित्रों, वीडियो पूरा देखकर कमेंट्स में अनुमोदना अवश्च लिखना, इस समय दक्षन अफ्रीका में स्तित नामीबिया देश भयंकर अकाल का सामना कर रहा है, नामीबिया में चारो और भुकमरी फैली हुई है, मित्रों, अकाल की इस विकट परिस्थितियों में नामीबिया सरकार ने एक दुखत घोशना की ह इस घोशना में नामीबिया सरकार ने वहां के स्थानिये लोगों का पेट भरने हितू, 700 से ज्यादा जंगली जानवरों को मारने के आदेश जारी किये है, इन जानवरों में 200 से अधिक निर्दोश हाथी है, मित्रों, जब यह बात अहमदाबाद की जैन संस्था तपोवन यूथ त्याग को पता चली तो उन्होंने तुरंथ ही नामीबिया में भारत के राजदूत से संपर्क किया, भारतिये राजदूत ने नामीबिया सरकार से संपर्क किया, तपोवन यूथ त्याग जैन संस्था ने नामीबिया सरकार के राष्ट्रपती, उपराष्ट्रप प्रधानमंत्री आदी से संपर्क किया। नामीबिया से भारत के राजदूत ने दिल्ली आकर तपोवन जैन संस्था त्याग के मैनेजिंग ट्रस्टी श्री हिमानशु भाई शाह, देवर्शी शाह एवं अभय शाह से भेंट की। मारने का आदेश जारी नहीं करने की बात कही। साथ ही नामीबिया में खेती आदी करने हेतू आवश्यक सामगरी उपलब्ध करवाने का भी आश्वासन दिया। जैन संस्था त्याग के उतक्रिष्ट कार्यों को देखकर गुजरात के माननीय मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्र भाई पटेल ने भी ट्वीट कर तपोवन त्याग जैन संस्था की अनुमोधना की है और उन्हें इस जीवदया के कार्य में पूर्ण सहयोग करने का आश मिश्वासन भी दिया है मित्रो हमारे भगवान श्री महावीर स्वामी जी ने सूक्ष्म जीवों से लेकर विशालकाय हाथी तक सभी पर दया एवं करूना का उपदेश दिया है आज उन्ही उपदेशों का पालन करते हुए तपोवन जैन संस्था त्याग ने उतक्रिष् कार्य किया है बारंबार अनुमोधना जिन्शासन की जय जयकार धन्यवाद